नमस्कार दोस्तों, आपका अपने study channel Uday J DEEP CLASSES में स्वागत है। हम ज्यामिति यानी कि Geometry टॉपिक को पढ़ रहे थे। इस टॉपिक की हमारी तीसरी क्लास है। इससे पहले वाली दो क्लास में मैंने रेखा एवं कोण के बारे में अच्छे से समझाया है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो उनको भी ज़रूर देख लें। आज हम इस वीडियो में रेखा एवं कोण के न्यूमेरिकल क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए, रेखा एवं कोण पर आधारित प्रश्न यानी कि रेखा एवं कोण से किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, जो कि शिक्षक भर्ती वर्ग 3 में ज़रूर यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन, यदि कोई वक्र स्वयं को न काटे तो वह क्या कहलाता है? पहला ऑप्शन है टेढ़ा वक्र कहलाता है, दूसरा है वक्र बंद कहलाता है, तीसरा है तिरछा वक्र कहलाता है और चौथा है सरल वक्र कहलाता है। क्वेश्चन को फिर से समझिए, यदि कोई वक्र स्वयं को न काटे तो वह वक्र कौन सा कहलाता है? देखिए, यानी कि यहाँ पे मैंने पेन रखा और यहाँ से कोई भी टेढ़ी मेढ़ी किसी भी दिशा में मैं कोई भी ऐसी लाइन खींचूं तो इसे क्या कहेंगे? वक्र कहेंगे। यदि यह स्वयं को नहीं काटता तो इसे हम क्या कहेंगे? सरल वक्र कहते हैं। यदि कोई वक्र स्वयं को न काटे तो वह क्या कहलाता है? सरल वक्र कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 80 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा? देखिए, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में संपूरक और ऋजु कोण, ऋजु कोण के बारे में जानकारी दी, यानी कि इससे पहले दो क्लास में मैंने रेखा एवं कोण की थ्योरी क्लास की है, जिसमें मैंने रेखाओं की और कोणों की सारी जानकारी दी है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। 80 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा? देखिए, संपूरक कोणों का योग कितना होता है? 180 डिग्री। देखिए, संपूरक कोणों को 180, तो क्या पूछा है इसमें? 80 का संपूरक कोण क्या होगा? देखिए, जिस भी कोण का संपूरक कोण पूछा हो उसको हम किसमें माइनस कर देंगे? 80 से, सॉरी 180 से माइनस करेंगे, क्यों? संपूरक कोणों का योग कितना होता है? 180। तो 80 डिग्री का संपूरक पूछा तो हम 180 से 80 को माइनस कर देंगे, तो कितना आ जाएगा हमारे पास? 100 डिग्री। तो ऑप्शन हमारा कौन सा सही हो जाएगा? ए। 80 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा? तो वो होगा 100 डिग्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 50 डिग्री का कोटि पूरक कोण कितना होगा? देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, 50 डिग्री का कोटि पूरक कोण कितना होगा? देखिए कोटि पूरक कोणों का योग कितना होता है? कोटि पूरक कोणों का योग होता है 90 डिग्री। तो देखिए यहाँ क्या पूछा है, 50 डिग्री का कोटि पूरक कोण कितना होगा? तो हम क्या करेंगे, कोटि पूरक कोणों का योग यानी कि 90 डिग्री से 50 को माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास? 40। यानी कि 50 का कोटि पूरक कोण कितना होगा हमारे पास? 40, यानी कि ऑप्शन बी राइट होगा। देखिए यहाँ पे 50 डिग्री कोटि पूरक कोण पूछा है, यदि 60, 70, 10, 20 कितने का भी पूछे हम क्या करेंगे, 90 से माइनस कर देंगे तो उस कोण का हमारा क्या आ जाएगा, कोटि पूरक कोण आ जाएगा। तो इसमें हमें 50 डिग्री का कोटि पूरक कोण पूछा है तो 90 से 50 को माइनस किया तो कितना आ गया हमारे पास? 40 डिग्री, यानी कि 50 का कोटि पूरक कोण कितना होगा? 40 डिग्री। अगला क्वेश्चन देखिए, 60 डिग्री के संपूरक एवं कोटि पूरक कोणों का अंतर क्या होगा। देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, 60 डिग्री के संपूरक और कोटि पूरक कोणों का अंतर पूछा है। सबसे पहले हम 60 डिग्री का संपूरक कोण निकाल लें। संपूरक कोणों का योग कितना होता है? 180। तो 60 का संपूरक पूछा है तो 60 को हम 180 से माइनस करेंगे कितना आएगा? 120 डिग्री, यानी कि 60 डिग्री का संपूरक कोण कितना आ गया हमारे पास? 120 डिग्री। अब आगे देखिए कोटि पूरक कोण, यानी कि 60 का कोटि पूरक कोण कितना होगा? कोटि पूरक कोणों का योग होता है 90 डिग्री, तो 60 का कोटि पूरक कोण होगा 90 से हम 60 को माइनस करेंगे कितना आएगा? 30 डिग्री। देखिए अब क्या पूछा है, संपूरक और कोटि पूरक कोणों का अंतर, यानी कि संपूरक कोण कितना आ गया? 120 और कोटि पूरक 30 डिग्री, तो इनका अंतर यानी कि 120 से हम किसको माइनस करेंगे? 30 को, इनका अंतर पूछा है तो कितना आ जाएगा हमारे पास? 90 डिग्री। देखिए ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक सरल रेखा एक वृत्त की परिधि को अधिक से अधिक कितने बिंदु बिंदुओं में प्रतिच्छेद कर सकती है? देखिए क्वेश्चन को फिर से पढ़ते हैं। एक सरल रेखा एक वृत्त की परिधि को अधिक से अधिक कितने बिंदुओं में प्रतिच्छेद कर सकती है? देखिए वृत्त की परिधि क्या होती है, देखिए हमने ऐसा कोई वृत्त बनाया तो इसको हम क्या कहेंगे, देखिए इस सर्कल को क्या कहेंगे, परिधि, वृत्त की परिधि। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक सरल रेखा एक वृत्त की परिधि को अधिक से अधिक कितने बिंदुओं में प्रतिच्छेद कर सकती है। देखिए यहाँ से कोई रेखा खींचे तो कितने बिंदु प्रतिच्छेद करेगी, दो बिंदु पर। कोई अन्य रेखा खींचे तब भी देखिए इस परिधि को दो बिंदु प्रतिच्छेद। कोई भी हम यहाँ पे सरल रेखा खींचेंगे इस वृत्त में तो वो परिधि को कितने बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करेगी, दो बिंदुओं पर। तो ऑप्शन हमारा बी राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए चित्र के आधार पर x डिग्री का मान ज्ञात करें। यानी कि यहाँ पे हमें डायग्राम दिया, इसमें हमें x डिग्री का मान निकालना है। तो देखिए यहाँ पे सीधी सरल रेखा का कोण कितना होता है, 180 डिग्री। यानी कि जब भी कोई सीधी सरल रेखा दी हो तो उसका एंगल यानी कि यहाँ पे कितना होगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा 180 डिग्री। यानी कि इन तीनों एंगलों को जोड़ दें तो इनका मान कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। यानी कि x plus two x plus three x. देखिए यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ तक, तीनों एंगलों को आपस में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक का एंगल बन जाएगा पूरा। तो सीधी रेखा का कोण कितना होता है 180 डिग्री। तो देखिए इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए तीन एक्स और तीन एक्स कितना हो जाएगा, सिक्स एक्स इक्वल एक सौ अस्सी, एक्स इक्वल छः से एक सौ अस्सी में भाग लगा जाएगा, छः दून बारह छः तिया अठारह, यानी कि एक्स का मान कितना आ गया हमारे पास तीस डिग्री। देखिए ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा, यानी कि एक्स डिग्री का मान कितना आ गया हमारे पास तीस डिग्री। यदि टू एक्स का मान पूछा होता तो हम तीस की वैल्यू यहाँ पर रख देते, कितना आ जाता है ये वाला एंगल तीस दूनी साठ। इस वाले एंगल का मान पूछा होता तो तीन तिरका नौ, यानी कि नब्बे डिग्री आ जाता। एक्स डिग्री का मान पूछा है तो वो कितना आ गया हमारे पास तीस डिग्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिए गए चित्र के आधार पर x डिग्री का मान ज्ञात करें, यानी कि इस चित्र में हमें x डिग्री का मान ज्ञात करना है। देखिए जब भी इस तरह का डायग्राम दिया हुआ और जब भी इसके अंदर दो कोण के मान हमें दिए हुए हों और एक बाहर ऐसे कोई कोण का मान पूछा हो तो वो कितना होगा। देखिए त्रिभुज के बाह्य कोण का योग त्रिभुज के दोनों कोणों के योग के बराबर होता है, यानी कि x डिग्री का मान कितना होगा 80 प्लस 45 डिग्री के मान के बराबर। देखिए 80 प्लस 45 को ऐड करें, अंदर के दोनों कोणों के योग के बराबर त्रिभुज के बाह्य कोण का मान होता है। तो बाह्य कोण त्रिभुज का कौन सा है यहाँ पे x डिग्री। तो देखिए x डिग्री का मान कितना हो जाएगा 80 प्लस 45, यानी कि 80 में 45 जोड़ें कितना आ जाएगा 125 डिग्री इक्वल एक्स। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा डी, 125 डिग्री। देखिए इसको एक तरीके से और कर सकते हैं, वो थोड़ा सा लंबा रहेगा। वो कैसे, देखिए त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है 180, इसको कुछ भी मान लेंगे हम जेड, तो कितना देखिए देखिए मैं यहाँ पे सॉल्व करके दिखा देता हूँ, लेकिन आप ऐसे ही याद रखिए कि त्रिभुज के भाग कोण का मान त्रिभुज के अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, यानी त्रिभुज के दोनों अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। तो देखिए अन्य तरीके से कैसे कर सकते हैं, त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है 180, इसको हम कुछ भी मान लेते हैं, जेड मान लें तो 80 प्लस 45 प्लस जेड इक्वल कितना होगा 180। क्यों, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है 180। देखिए 80 और 45 125 प्लस जेड इक्वल 180, तो जेड इक्वल कितना आएगा 125, एक उस साइड जाके 180 से माइनस हो जाएंगे, कितना आएगा हमारे पास 55 डिग्री। देखिए इसका मान आ गया 55। अब देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक सीधी सरल रेखा बन रही, तो इसका मान कितना होगा 180, यानी कि जेड का मान 55 degree plus X degree equal कितना होगा 180।
देखिए यहाँ से यहाँ तक का मान कितना होगा? 180। तो x इक्वल पचपन को एक सौ अस्सी में माइनस करेंगे तो कितना आएगा x का मान हमारा? 125। देखिए तब भी हमारा आंसर सेम ही आएगा, लेकिन आप यहाँ से डायरेक्ट याद रखिए। देखिए इससे दो तीन स्टेप बढ़ जाती हैं, लेकिन यहाँ से डायरेक्ट हो जाता है। यदि आपको पता है त्रिभुज के भाग कोण का मान त्रिभुज के अंत को अंतकोण यानी त्रिभुज के दोनों कोणों के योग के बराबर होता है। किसका मान? त्रिभुज के भाग कोण का, यानी कि इसका मान निकालने के लिए हम त्रिभुज के दोनों कोणों को जोड़ देंगे तो हमें त्रिभुज के भाग कोण का मान आ जाएगा। वो कितना है हमारे पास? 125 डिग्री। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए चित्र के आधार पर x डिग्री का मान ज्ञात करें। देखिए यहाँ पे सेम क्वेश्चन है, सेम डायग्राम है। देखिए यहाँ भी त्रिभुज के भाग कोण का मान पूछा है x डिग्री, तो अभी मैंने बताया इस तरीके से अभी डायग्राम दिया हुआ हो और त्रिभुज के ऐसे भाग कोण का मान पूछा हो, हो तो वो क्या होगा? त्रिभुज के दोनों अंतःकोणों के योग के बराबर, यानी कि 40 प्लस बहत्तर करें हम तो कितना आएगा? देखिए 40 प्लस बहत्तर करने पे आ जाएगा 112 डिग्री। तो ऑप्शन हमारा बी राइट हो जाएगा। इस तरीके से आप इसे डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। दिए गए चित्र में यदि कोण सी ओ ई कितना है? 90 डिग्री। कोण सी ओ ई कहाँ पे है इस डायग्राम? सी ओ, देखिए ओ बीच में यह बिंदु है, ये क्या है? ओ, सी ओ और ई, सी ओ और ई कितना दिया है हमें? 90 डिग्री। तो हमें किसकी वैल्यू निकालना? एक्स का मान निकालना, यानी कि चित्र में हमें कोण सी ओ ई, सी ओ ई का मान दिया 90 डिग्री, हमें किसका मान निकालना? एक्स का मान निकालना। देखिए एक्स का मान निकालना है तो देखिए यहाँ से एक सीधी सरल रेखा है, देखिए सीधी सरल रेखा का कोण कितना होता है? 180। तो देखिए यहाँ से टू एक्स नाइन्टी और प्लस एक्स यानी कि तीनों को जोड़ें तो यहाँ से यहाँ तक का मान कितना आना चाहिए हमारे पास? 180। देखिए two x plus ninety plus x यानी कि यहाँ से यहाँ तक का मान कितना आना चाहिए? 180। क्यों? सीधी सरल रेखा का कोण कितना होता है? 180। देखिए टू एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा? थ्री एक्स, नाइन्टी उस साइड जाके 180 से माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा? 90। तो एक्स इक्वल कितना आ जाएगा? तीन से इसमें भाग लगाएगा, तीन तिरका नौ यानी कि तीस। एक्स का मान पूछा है तो एक्स का मान कितना आ जाएगा हमारे पास? तीस डिग्री। तो ऑप्शन हमारा डी राइट हो जाएगा। यदि टू एक्स का मान पूछा होता तो एक्स की वैल्यू हम इसमें रख देते तो तीस दूनी साठ, यानी कि इसका मान कितना हो जाता? साठ डिग्री। लेकिन हमें एक्स का मान पूछा है तो वो कितना होगा? तीस डिग्री। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। उस कोण की माप क्या होगी जिसका संपूरक कोण उसके कोटि पूरक कोण का तीन गुना है? देखिए इस क्वेश्चन को अच्छे से समझिए। उस कोण की माप क्या होगी जिसका संपूरक कोण उसके कोटि पूरक कोण का तीन गुना है। जैसे कि देखिए हम मान के चलते हैं उस कोण की माप क्या होगी, हम मान के चलते हैं उस कोण की माप देखिए एक्स डिग्री होगी। हमने एक्स डिग्री मान लिया उस कोण की माप, जिसका संपूरक कोण, संपूरक कोण क्या होता है, दो, देखिए दो संपूरक कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो पहला दिया, देखिए पहला हमने मान लिया उस कोण की माप एक्स डिग्री, तो जिसका संपूरक कोण यानी कि इसका संपूरक कोण कितना होगा 180 से हम एक्स को माइनस कर देंगे तो इसका संपूरक कोण आ गया। उसके कोटिपूरक कोण का तीन गुना है। देखिए कोटिपूरक कोणों का योग कितना होता है 90 डिग्री, तो एक्स डिग्री का कोटिपूरक कोण कितना होगा 90 माइनस एक्स डिग्री, यानी कि देखिए जिसका संपूरक कोण यानी कि एक्स का संपूरक कोण 180 माइनस एक्स, उसके कोटिपूरक कोण, कोटिपूरक कोण इसका कितना हो जाएगा 90 माइनस एक्स, संपूरक कोण उसके कोटिपूरक कोण का तीन गुना, यानी कि इसका तीन गुना क्या है संपूरक कोण, यानी कि देखिए संपूरक कोण का मान इसके कोटिपूरक कोण के इसके मान का ये तीन गुना है, ये तीन गुना है तो इसको हम तीन गुना कर दें तो दोनों बराबर हो जाएंगे। देखिए इसको सॉल्व करते हैं, 180 माइनस एक्स इक्वल, देखिए नौ तीन से हम अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, नौ नौ तीन सत्ताईस, दो सौ सत्तर डिग्री माइनस तीन एक्स। तो देखिए हम तीन एक्स इस साइड ले आते हैं तो कितना हो जाएगा, तीन एक्स इस साइड आके प्लस का तीन एक्स हो जाएगा, माइनस का है तो माइनस का एक्स, एक सौ अस्सी उस साइड आके देखिए दो सौ सत्तर से क्या माइनस हो जाएगा, देखिए दो सौ सत्तर से एक सौ अस्सी माइनस हो जाएगा, तीन एक्स से एक्स माइनस होगा तो कितना बचेगा यहाँ पे, देखिए तीन एक्स एक्स माइनस होगा तो टू एक्स बचेगा इक्वल दो सौ सत्तर से एक सौ अस्सी माइनस करें तो जीरो से जीरो, सत्रह में से कितना आठ गया नौ और एक से गया कुछ नहीं, यानी कि दो सौ सत्तर से एक सौ अस्सी माइनस करें तो हमारे पास कितना आएगा नाइन्टी, तो टू एक्स इक्वल नाइन्टी, तो एक्स इक्वल कितना आएगा दो से नब्बे में भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, देखिए पैंतालीस डिग्री, यानी कि उस कोण की माप क्या होगी, देखिए उस कोण को हम क्या माना था एक्स डिग्री, तो इसकी माप कितनी होगी पैंतालीस डिग्री, तो ऑप्शन हमारा बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, त्रिभुज ए बी सी में कोण बी ए सी कितना है पचहत्तर डिग्री और कोण ए बी सी कितना है पैंतालीस डिग्री, बी सी को डी तक बढ़ाया गया है, यदि कोण ए सी डी इक्वल कितना हो एक्स डिग्री तो साठ डिग्री का एक्स बटे तीन प्रतिशत हमें निकालना है। देखिए सबसे पहले हम त्रिभुज बना लें यहाँ पे, देखिए त्रिभुज बना लेते हैं सबसे पहले हम।
त्रिभुज ए बी सी। जैसा क्वेश्चन में कहा है हम वैसा सॉल्व करते हैं। इनका त्रिभुज ए बी सी हमने बना लिया त्रिभुज ए बी सी। इसमें कोण बी ए सी, कोण बी ए सी जो बीच में होता है वहाँ पर कोण बनता है, कोण बी ए सी कितना दिया है यहाँ पे पिछहत्तर डिग्री। और कोण ए बी सी, कोण ए बी सी यानी कि बी पर कितना बन रहा है पैंतालीस डिग्री। अब क्या कह रहा है बी सी को, देखिए बी सी को डी तक बढ़ाया, यानी कि बी सी को आगे कोई बिंदु डी तक बढ़ाया, डी तक बढ़ाएगा। यदि कोण ए सी डी यानी ए सी डी कितना दिया एक्स डिग्री, तो हमें क्या निकालना है साठ डिग्री का एक्स बटे तीन प्रतिशत निकालना है। यानी कि यहाँ पे देखिए एक्स की वैल्यू रख दें तो इसको क्या सॉल्व करेंगे हम, साठ का का मीन्स क्या होता है इंटू एक्स की वैल्यू यहाँ पे रख दें हम, देखिए एक्स की वैल्यू बटे तीन प्रतिशत हटाएंगे नीचे हंड्रेड, यानी कि इससे हम एक्स की वैल्यू निकाल लें, यहाँ पे रख दें तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा। तो देखिए देखिए त्रिभुज है, इसका भाग कोण क्या है एक्स डिग्री। अभी मैंने बताया आपको त्रिभुज के भाग कोण का मान क्या होता है, त्रिभुज के दोनों अंतःकोणों के योग के बराबर होता है। देखिए पिचहत्तर और पैंतालीस डिग्री, पिचहत्तर और पैंतालीस प्लस करें कितना आएगा, देखिए पाँच इसमें ऐड कर दें अस्सी प्लस चालीस कितना आएगा एक सौ बीस, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी एक सौ बीस डिग्री। यहाँ पे एक्स की वैल्यू रख दें, देखिए साठ इंटू एक सौ बीस बटे तीन इंटू हंड्रेड। देखिए यहाँ पे प्रतिशत था, इसको हटाए नीचे हंड्रेड आ गया, काका मीन्स क्या होता है इंटू। देखिए इसको सॉल्व करते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तीन से तीन चौके बारह, चार इंटू छः, चार छः कितना आ जाएगा चौबीस डिग्री। तो चौबीस डिग्री हमारा कौन सा ऑप्शन है डी, तो हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह, यदि दो समपूरक कोणों में चवालीस डिग्री का अंतर है तो उनमें से एक कोण है, यानी क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि दो समपूरक कोणों में चवालीस डिग्री का अंतर है तो उनमें से एक कोण है। देखिए हम मान के चलते हैं वह कोण एक्स डिग्री है, तो क्या कह रहा है संपूरक कोण, तो संपूरक कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी। तो हमने उस कोण का मान लिया एक कोण एक्स डिग्री है तो दूसरा कितना होगा एक सौ अस्सी माइनस एक्स, यानी कि एक्स का संपूरक कितना होगा एक सौ अस्सी माइनस एक्स, संपूरक कोणों के योग एक सौ अस्सी। तो पहला कोण हमने मान लिया एक्स डिग्री, तो इसका संपूरक एक सौ अस्सी माइनस एक्स। क्या कह रहा है क्वेश्चन, दो संपूरक कोणों में चवालीस डिग्री का अंतर है, यानी कि इन दोनों का अंतर करें हम कितना आना चाहिए, चवालीस। देखिए 180 डिग्री माइनस एक्स, इससे हम इसको माइनस करें तो कितना आना चाहिए अंतर, चवालीस डिग्री, यानी कि इन दोनों को माइनस करें तो हमारा चवालीस डिग्री आना चाहिए। 180 degree minus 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 x minus कितना, टू एक्स इक्वल चवालीस, टू एक्स उस साइड जाएंगे प्लस हो जाएगा, चवालीस साइड आएंगे एक सौ अस्सी से माइनस हो जाएंगे। देखिए 180 से चवालीस क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। देखिए इस साइड प्लस के इस साइड आके माइनस हो जाएंगे। 180 से चवालीस माइनस करेंगे, दस में से चार गए छः, सात, सात में से चार गए तीन और एक, इक्वल देखिए चवालीस इस साइड आके एक सौ अस्सी से माइनस होगा, कितना बचा एक सौ छत्तीस, माइनस टू एक्स उस साइड आके प्लस के टू एक्स हो जाएंगे। देखिए एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, टू से एक सौ छत्तीस में भाग देंगे तो दो से एक सौ छत्तीस में भाग कितनी बार जाएगा, दो ही छिंग बारह, एक बचा सोलह, दो अट्ठा सोलह डिग्री, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अड़सठ डिग्री। तो क्वेश्चन में क्या पूछा है, यदि दो संपूरक कोणों में चवालीस का अंतर है तो उनमें से एक कोण है, तो वो कोण हमने क्या एक्स डिग्री माना, तो इसकी वैल्यू कितनी आई, अड़सठ डिग्री। देखिए ऑप्शन हमारा सी राइट हो जाएगा। देखिए इसको एक और तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, कैसे, दो संपूरक कोणों में चवालीस का अंतर है, पहला मान के चलते हैं एक्स डिग्री, तो चवालीस का अंतर है तो यानी कि दूसरा चवालीस डिग्री अधिक होगा, दूसरा चवालीस डिग्री अधिक होगा, तो दोनों कोणों का योग कितना होना चाहिए, 180। क्यों, संपूरक कोणों के दोनों कोणों का योग कितना होता है, 180। तो ऐसे भी सॉल्व करें तब भी सेम आंसर आएगा। जैसे देखिए एक्स और एक्स टू एक्स, चवालीस प्लस के उस साइड आके माइनस के एक सौ अस्सी से चवालीस माइनस करेंगे तो एक सौ छत्तीस। देखिए टू से फिर से इसमें डिवाइड कीजिए एक सौ छत्तीस में, दो ही छिंग बारह, एक बचे दो अट्ठे सोलह, यानी कि इससे भी हमारा सेम आंसर आएगा कितना, अड़सठ डिग्री। चलिए आज का हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। दी गई आकृति में एल ओ एम एक सीधी रेखा है। एल ओ एम कैसी रेखा है, एक सीधी रेखा है। एक्स का मान क्या होगा, देखिए एक्स का मान निकालना हमें, एक्स का मान क्या होगा। देखिए सीधी रेखा में कितने डिग्री कोण बनता है, 180 डिग्री, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का कोण कितना होगा, 180 डिग्री। देखिए इसको यहाँ से यहाँ तक जोड़ दें और यहाँ से यहाँ इसको जोड़ें और इसको जोड़ें, तो तीनों को जोड़ें तो कितना आना चाहिए, 180 डिग्री, यानी कि x प्लस बीस डिग्री प्लस पचास डिग्री प्लस x माइनस दस डिग्री, तीनों को जोड़ें, इनका मान कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। सीधी सरल रेखा का कोण कितना होता है, 180। तो देखिए यहाँ से x और x कितना हो जाएगा, टू एक्स, देखिए बीस और पचास कितना, सत्तर, सत्तर से दस गए साठ, देखिए बीस और पचास सत्तर, सत्तर से दस माइनस हुए साठ, साठ उस साइड जाएंगे तो एक सौ अस्सी से साठ माइनस होंगे तो कितने बचेंगे यहाँ पे, 120, तो एक्स इक्वल कितना है, टू से इसमें डिवाइड कर दें, दो ही छः बारह, यानी कि साठ डिग्री। एक्स का मान अकेला पूछा है तो कितना हो जाएगा हमारा साठ डिग्री। इससे आगे हम रेखा और कोण के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। देखिए ज्यामिति चैप्टर हमारे सिलेबस में है, तो इस तरीके के क्वेश्चन इस चैप्टर से बनते हैं जो कि परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आज की वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, इससे कि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.